साया यो तो बनारस घाट अपनी खुबसूर्ती के लिए बहुत प्रचलित है पर घाट के किनारे कई राज लिए बैठे हैं ये कहानी शुरू होती है बनारस के घाट के पास बने मम्ता निवास से जहां प्रिया लाल जोडे में मम्ता के घर उसकी बहु बन कर आती है आओ आओ बहु घर को अपने पैरों से पवित्र करो मम्ता घर की दहली स्पार कर ही रही ही होती है कि अचानक एक बहुत गंदी सी बास पूरे घर में फैल जाती है ये पद्बू और ये आवाजे ये कौन हसरा है मा अब ये पडोसी न हमारे थोड़े अलग से है कहां हम शा काहारी और ये मास बच्छी खाने वाले छोड़ तु ध्यान मत दे और ग्रह प्रवेश कर और हाँ बहु अपनी सास की एक बात हमेशा याद रखना इन पडोसियों से तो कभी बात नहीं करेगी अच्छे लोग नहीं है ये अपनी सास की ये बात मानेगी न बेटा हाँ मा जो आपके मर्जी मैं उनसे बात नहीं करूंगी अगले दिन प्रिया अपनी पहली रसोई बनाने रसोई घर में जाती है ये छोकी बास तो नाक में जा रही है एक काम करती हो खिड़की खोल देती हो प्रिया खिड़की खोलने जाती है इतने चाले लगता है इस खिड़की को कभी खोला ही नहीं गया पर ऐसा क्यों ओ नॉन वेज की स्मेल आती होगी न दो मिनिट के लिए खोल लेती हो फिर पड़ती है जहां एक लड़की खड़ी होती है हाथों में मेंदी लाल रंगी साड़ी बिल्कुल सची धजी मानो प्रिया की तरह ही वो भी नई नवेली बहु हो वो प्रिया को देख कर मुस्कराती है ये भगवान माने तो इनसे बात करने को मना किया था प्रिया फोरण ही खिड़की बंद कर देती है और तवे पर चड़े रूटी की और देखने लगती है पर वहां रूटी नव होकर मचली पड़ी होती है यह क्या पहली ही रसुई में इतनी बड़ी गलती यह भगवान अब मैं क्या करूँ ब्रिया बहुत डर जाती है और फॉरन रसुई की सफा करने और फिर सभी के लिए खाना बनाने लग जाती है जब वो सब को खाना परुस्ती है सब तो ठीक है मैं बेकार में चिंता कर रही थी हे भगवान ऐसे ही पास अपनी कृपा बनाए रखना रात की बाग जब सब सू रहे होते हैं तब प्रिया को पायल की आवास सुनाई तक जाती है तब ही उसे बच्चे के रोने की आवाज आती है तो यह देखती है वही लाल साडी और लड़की अपनी गोध में द नौजात बच्चे को गुमा गुमा कर सुला रही है, तब भी प्रिया की नजर उसके पेट पर पड़ती है, ओ गाड, ये तो प्रेग्नेंट भी है, सुनिए, बच्चा सो नहीं रहा है क्या, मैं कुछ मदद करूँ, नहीं नहीं, आपके घर वालों को अच्छा नहीं लगेगा, मैं संभाल लेगा स्नीहा की गोद से बच्चा हाथ मार कर प्रिया की गोद में आने को छट पटाने लगता है, दोनों घर अगर बगल में बने होने के कारण, प्रिया उस बच्चे को गोद में ले लेती है, प्रिया के पास आती ही वो सो जाता है, बच्चे का वो सपर्ष रात भर प्रिया बहु घर आना बाबू को खिला भी लेना शाम को जब घर पर कोई नहीं रहता बच्चे से मिलने के लिए प्रिया छिपकर अपनी पडोसन की घर चली जाती है और कुछ देर बच्चे को खिला कर वापस लौटाती है इसके कुछ दिन बाद ही प्रिया को पता चलता है कि वो मा बनने वाली है ममता की खुशी का छिकाना नहीं रहता मा जी पता नहीं क्यों उल्टी आ रही है प्रिया भागती हुई वाश्रूम में जाती है तो हारिये और लाल रूंकी उल्टी करती है उस उल्टी में से कीड़े निकलते हैं यह क्या खूल और यह कीड़े मा मा प्रिया क्या आवाज सुनकर ममता दौड कराती है पर बीजिन में कुछ नहीं होता प्रिया हग की बक्की रह जाती है यह सब क्या हो रहा है प्रिया घबरा जाती है और अपने कमरे में जाकर सूजाती है डर के कारण वो इतनी ठक जाती है कि उसकी आख लग जाती है तब उसे ऐसा मुझे लाई ना अपने पेट में तबहरी मानी हूं कार नो तुम मा देखो मैं चल गई बुरी तरह से छे मेंने पेट में रहने को भी मुझे नहीं मिला से लादो ना मा बचाओ बचाओ मा ममता दौड कर कमरे में आती है प्रिया की बाते सुनकर वो सब समझ जाती है और इसलिए स्निहा ने अपना जन्मा बच्चा तुम्हारी कोक में डाल दिया ममता ये कह रही होती है के पीछे से उसके पैरों को एक बच्चा पकड़ लेता है दादी, दादी मा, स्निहा की गोद में यही बच्चा था ये बच्चा कौन है फिर तेरी मोट है तेरी भी दादी जिस जिसका ममता को डर था वही हो गया ममता निवास के उपर मौत ने जादर बिच्चा दी थी प्रिया का पेट ऐसे बढ़ जाता है मानो नौ मैने का हो दो हाथ उसकी पेट से बहा निकलते हैं बहू संतोष को फोन कर किसी पंडित जी को बुला बहू प्रिया का पती भागता हुआ घर आता है ये तो होना ही था मा तेरा पाप तेरे सामने आ गया तो तू से नहीं पा रही है इसने हाँ घर में आग लगी नहीं थी मा ने लगाई थी प्रॉपर्टी की लालच में और वो बच्चा मेरी पहली पत्नी का बच्चा है मेरा बेटा जो कि उस आग की चपेट का शिकार हो गया था मैंने तुमसे ये सब मा के कहने पर छुपाया था मुझे माफ करतो प्रिया तुम तुम अगर चाहो तो यहां से जा सकती हो मैं तुम्हें किसी भी बंदन में रखना नहीं चाहता हूँ मेरी शादी हुई है आपसे मैं आपको छोड़ नहीं सकती पर उससे पहले हमें इस नहा उसकी मा और बच्चे की आत्मा की शांती करवानी होगी संतुष और मम्ता गौरी की घर जाते हैं अंदर सब कुछ जला हुआ होता है जमेन पर जली हुई लाशें बिख्री हुई थी मम्ता रो रोकर अपनी करनी की माफी गौरी से मांगती है प्रियास निहा की घर वालों का अंतिम संसकार करवा दीती है और मम्ता निवास फिर से आत्माओं के साए से मुक्त हो जाता है झालों के साए से मुक्त है